अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इससे पहले कि हमने हैलोजन डेरिवेटिव्स ऑफ अल्केन को कंप्लीट किया था, उसके बाद हम आज नए सबक की शुरुआत करने जा रहे हैं जिसका नाम है Alcohol Phenol और ईथर। ये हमारा ऑर्गेनिक Chemistry का दूसरे नंबर का चैप्टर है। असल में ये जो हमारा सबक है ये ग्यारहवें नंबर का है, लेकिन ऑर्गेनिक Chemistry के अंदर इसका नंबर दूसरा आता है। तो हम आज ऑर्गेनिक Chemistry का दूसरा नंबर का चैप्टर यानी हमारा ग्यारहवें नंबर का सबक देखने वाले हैं, जिसका नाम है Alcohol Phenol और ईथर। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, समझ लेते हैं कि किसको अल्कोहल, किसको फिनॉल और किसको ईथर कहते हैं। ये तारीफ वगैरह देखते हैं, जैसे कि आपको पेपर वगैरह के अंदर एक मार्क्स के लिए पूछ सकता है कि तारीफ बयान कीजिए, अल्कोहल की तारीफ बयान कीजिए, या फिर आपको खाली जगह वगैरह में पूछ सकता है कि अल्कोहल क्या है, फिनॉल क्या है, यानी अल्कोहल का फार्मूला क्या है, ज़ाब्ता क्या है, ये सब चीज़ें आपको पेपर के अंदर पूछ सकता है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, अल्कोहल देखना है, अल्कोहल क्या है हमारा। तो अल्कोहल किसको कहते हैं, अल्कोहल उसे कहते हैं, ये हमारा OH ग्रुप। अब इसका हम क्या करते हैं, कुछ बुनियादी चीज़ें या कुछ बेसिक चीज़ें हम इसकी सीख लेते हैं, ठीक है। तो ये देखो, ये है हमारा अल्कोहल के अंदर जो सबसे मेन चीज़ है, जो बुनियादी चीज़ है, वो है OH। अब OH क्या है, ये OH का मतलब होता है हाइड्रोक्सिल ग्रुप, इसको कहते हैं हाइड्रोक्सी ग्रुप। इसको हाइड्रोक्सिल ग्रुप इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें क्या है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इसलिए कहेंगे इसको हम हाइड्रोक्सिल ग्रुप। तो अल्कोहल के अंदर जो सबसे मेन चीज़ है वो है हमारा OH ग्रुप, जिसको कहते हैं हम हाइड्रोक्सिल ग्रुप। तो अल्कोहल में क्या होता है, हमारा हाइड्रोक्सिल ग्रुप OH ग्रुप जिस जहाँ पे लगा दिखा वो समझ लो हमारा क्या है, अल्कोहल है। तो अगर कार्बन के साथ OH लगा हुआ दिखा तो वो हमारा क्या है, अल्कोहल है। उसके बाद अब हम देखने वाले हैं कि <clears throat> फिनॉल किसे कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारा फिनॉल है। फिनॉल किसको कहेंगे, ये जो हमारा OH ग्रुप है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप, ये अगर बेंजीन को लगा हुआ रहा, ये हमारा बेंजीन है और बेंजीन को OH ग्रुप लगा हुआ रहा तो ये हमारा फिनॉल कहलाएगा, ठीक है। अगर बेंजीन रिंग को OH ग्रुप, हमारा हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगा हुआ है, इसको बोलेंगे हम फिनॉल। ये हो गया आपका फिनॉल। और उसके बाद ईथर, ईथर उसको कहते हैं कि आपका बीच में होगा, सेंटर में जो होगा, मरकज में जो होगा वो होगा O, और उसके आजू बाजू जो लगे हुए होंगे वो तो हो सकते हैं आपके, एक तो अल्केन होंगे या फिर आपका अल्का अल्किल हैलाइड भी हो सकते हैं, या फिर आपका क्या होगा, बेंजीन रिंग भी लगी हुई हो सकती है। जैसा कि ये आपका आर ओ आर, ये आपका ईथर है। तो ये क्या है आपका आर जो है वो अल्केन भी हो सकता है या फिर यहाँ पे बेंजीन रिंग भी लगी हो सकती है, या फिर अरिल ग्रुप भी लगा हुआ हो सकता है। जैसे कि ये आपका आर लगा हुआ है, यहाँ पर बेंजीन लगी हुई है, या फिर ऐसा हो सकता है कि दोनों तरफ बेंजीन लगी हुई है, लगी हुई है, तो वो भी आपका क्या कहलाएगा, ईथर ही कहलाएगा। या फिर क्या होगा, दोनों तरफ बेंजीन लगी हुई है, फिर दोनों तरफ आर आर लगे हुए, ये भी क्या है आपका ईथर है। ये भी एक एक किस्म का ईथर है, ये भी एक किस्म का ईथर है, ये भी एक किस्म का ईथर है, ये भी एक किस्म का ईथर है। मैं आपको अगर कुछ मिसाल दूं तो ये आपका है C H three O C H three, ये भी आपका ईथर है। या फिर कभी ऐसा हो सकता है ये सी एच थ्री है आपका, ये ओ है, और यहाँ पर क्या हुआ है सी एच थ्री लगा हुआ, सी एच टू लगा हुआ है, और यहाँ पे नीचे बेंजीन लगी हुई है, ये भी आपका ईथर ही है। तो ये सब क्या है आपके ईथर की किस्में हैं, अलग अलग किस्में। तो ईथर किसको बोलेंगे कि जिसके मरकजे में ओ होगा और आजू बाजू अल्किल ग्रुप या फिर अरिल ग्रुप लगे होंगे। अरिल ग्रुप मतलब बेंजीन रिंग को अरिल कहते हैं, ठीक है, तो उसे कहेंगे हम ईथर। तो अल्कोहल किसे कहते हैं वो भी हमने समझ लिया है। उसके बाद फिनॉल किसे कहते हैं हमने वो भी समझ लिया। ईथर किसे कहते हैं ये उसकी तारीफ थी, बेसिक सी डेफिनेशन थी जो आगे आपके बहुत ज्यादा काम में आने वाली है, ये चीजें हमने समझ ली, ठीक है। अब उसके बाद हम देखने वाले हैं, सबसे पहले हम अल्कोहल के अंदर देखते हैं कि अल्कोहल में कौन कौन से किस्म के अल्कोहल आते हैं। जैसे कि हमने पहले लेक्चर के पहले चैप्टर के अंदर देखे थे अल्केन, अल्केन के अंदर क्या देखे थे हमने, अल्केन के अंदर हमने देखे थे मीथेन, ईथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, पेंटेन, ठीक है। अब अल्कोहल किस तरीके से बनता है हम उसकी कुछ बुनियादी तारीफ और बुनियादी डेफिनेशन देख लेते हैं, ठीक है। अल्कोहल की तैयारी हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले क्या लेंगे हम, यहाँ पर लेने वाले हैं अल्केन। ये लिए अल्केन, अल्केन में भी हम यहाँ पे लिए मीथेन, और उसकी जो रिएक्शन करा रहे हैं हम वो OH के साथ करा रहे हैं। ये हमारा हाइड्रोक्सिल ग्रुप है यानी अल्कोहलिक ग्रुप है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, आपकी इस रिएक्शन के अंदर ये जो कार्बन है, इस कार्बन को कुछ हम इस तरीके से लिख सकते हैं, ये सी एच थ्री है, या फिर हम इसको क्या करते हैं सीधा सीधा आपके और आसानी से समझ में आ जाए, इसको हम कुछ इस तरीके से लिखते थे, ठीक है। यह है आपका मीथेन। अब मीथेन में क्या करेंगे हम, कोई भी एक हाइड्रोजन को वहां से निकाल देंगे। अब ये यहाँ से हमने एक हाइड्रोजन को निकाल दिया। अब यहाँ से एक हाइड्रोजन अगर निकल गया है तो उसकी जगह क्या लगेगा, ये OH ग्रुप आके लगेगा। तो ये हो जाएगा आपका C, एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ और एक हाइड्रोजन यहाँ। इस जगह का हाइड्रोजन चले गया, इस जगह का हाइड्रोजन चले गया, तो यहाँ पर आके लग गया आपका OH ग्रुप। ये हो गया आपका मिथेनॉल, या फिर इसको बोलेंगे मिथिल अल्कोहल, ठीक है, मिथिल अल्कोहल। तो ये भी आपका एक किस्म का अल्कोहल है। क्यों? क्योंकि इसमें OH ग्रुप लग गया। तो जहां कहीं भी हमको OH ग्रुप दिखा वो हमारा क्या है, OH ग्रुप जहां कहीं पे भी हमें नजर आया वो हमारा क्या है, अल्कोहल है, ठीक है। अब क्या करते हैं हम, अल्कोहल की बहुत सारी किस्में हैं, हम वो देखते हैं। जैसा कि हमने हैलोजन डेरिवेटिव्स में देखे थे, क्या देखे थे, अल्केन के अंदर सबसे पहले देखे थे हमने, उसके अंदर अगर एक कार्बन रहा तो एक कार्बन वाले को क्या बोलते हैं हम, अल्केन कहते हैं। लेकिन अगर क्या हुआ, एक कार्बन है और एक कार्बन के साथ OH लगा है तो इसको बोलेंगे हम मिथेनॉल, ठीक है, इसको बोलेंगे हम मिथेनॉल। उसके बाद अगर दो कार्बन है, इसको कुछ हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं सी टू एच फाइव, ये हमको पता है किस तरीके से लिखते हैं, इसको बोलते हैं हम इथेनॉल। उसके बाद अगर तीन कार्बन है आपके, अगर तीन कार्बन है तो तीन कार्बन वाले को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम ब्यूटेनल, सॉरी प्रोपेनल। और अगर आपके चार कार्बन है तो चार कार्बन वाले को बोलते हैं हम ब्यूटेनल। अब ये ब्यूटेनल किस किस लिए लग रहा है ये आगे हम देखने वाले हैं, ठीक है। और अगर पांच कार्बन है तो आपको पता है पांच कार्बन वाले को क्या बोलते हैं, पेंटेनल, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, पेंटेनल बोलते हैं। अब हम क्या करने वाले हैं, अब यहाँ पर हम देखेंगे कि ये ये आईयूपीएसी नेम है, कॉमन नेम है। अभी हम धीरे धीरे देखने वाले हैं आईयूपीएसी नेम और कॉमन नेम क्या है। तो ये हमने कुछ चीज़ें देखी है कि इस तरीके की ये सब क्या है, सबके सब अल्कोहल है, ये सब चीज़ें हमारे अल्कोहल है। हम अभी सब क्या कर रहे हैं, बुनियादी चीज़ें देख रहे हैं। अब क्या है, हमारे इस चैप्टर के अंदर अल्कोहल का दर्जेबंदी की गई है कि अल्कोहल आप किस तरीके से हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम जो दर्जेबंदी देखने वाले हैं वो हम अल्कोहल के लिए देखने वाले हैं। ये जो हमारा अल्कोहल है इसके लिए हम दर्जेबंदी देखने वाले हैं, ठीक है। तो अब इसकी दर्जेबंदी हम कुछ इस तरीके से करेंगे। आपके इसको चार हिस्सों के अंदर बांटा गया है। तो सबसे पहले आता है आपका मोनो, मोनो अल्कोहल, उसके बाद आता है डाई अल्कोहल, उसके बाद आता है ट्राई अल्कोहल, और उसके बाद चौथे नंबर पे जो आता है आपका पॉली अल्कोहल, ठीक है। तो अब सबसे पहले क्या करते हैं, अगर किसी की ये बात समझ में नहीं आ रही मोनो डाई ट्राई पॉली का मतलब क्या होता है, तो हम कुछ बुनियादी चीजें देख ले। जैसे कि मोनो का मतलब जो होता है वो होता है एक, उसके मतलब डाई का मतलब होता है दो, ट्राई का मतलब होता है तीन, और उसके बाद टेट्रा जो होता है उसका मतलब होता है चार, उसके बाद पाँच, पाँच वाले को पेंटा कहते हैं और सिक्स वाले को हेक्सा कहते हैं, ठीक है।
इतना तो आपको नहीं है, लेकिन फिर भी आपको हम बता दे रहे हैं। तो सिक्स वाले को हेक्सा, पांच वाले को पेंटा, फोर वाले को टेट्रा और थ्री वाले को ट्राई और दो वाले को डाई और एक वाले को मोनो कहते हैं, ठीक है। अब क्या होगा, ये जो चीज़ें आपकी ये इसमें इस्तेमाल होने वाली है। तो अब हम एक एक करके इनकी तारीफ भी देखने वाले हैं, क्योंकि आपको पेपर के अंदर कुछ इस तरीके से पूछ सकता है कि अल्कोहल की दर्जाबंदी कीजिए। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ये जो सब लिखे हुए हैं ये चार चीज़ें आपको तो बताना है कि अल्कोहल को किस तरीके से दर्जेबंदी की गई है। तो अब हम देखने वाले हैं कि मोनो, डाई, ट्राई और प्राइम, पॉली अल्कोहल क्या होता है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं, अब हम देखने वाले हैं दर्जेबंदी। तो मोनो, अब हम देखेंगे पहले मोनो हाइड्रोक्सिल अल्कोहल किसे कहते हैं। तो सबसे पहले ये हमारा OH ग्रुप है, यह है हाइड्रोक्सिल ग्रुप। अगर ये हाइड्रोक्सिल ग्रुप हमारे किसी ज़ाब्ते में या फिर किसी कार्बन पे एक ही लगा हुआ है, या फिर किसी रिएक्शन के अंदर, या फिर कोई ऐसा एटम या ऐसा मॉलिक्यूल या ऐसा मुरक्कब जिसके अंदर सिर्फ हमारा ए, एक OH ग्रुप मौजूद है, हम उसे कहेंगे मोनोहाइड्रोक्सिल अल्कोहल। यहाँ लिखा हुआ है ऐसे अल्कोहल जिसमें सिर्फ एक ही OH लगा हुआ होता है उसे हम क्या कहेंगे, मोनो अल्कोहल। जैसे कि ये आपका CH3 है, ये आपका OH है, तो ये आपका क्या होगा, ये मोनो हाइड्रोक्सिल अल्कोहल होगा। इसको क्या कहेंगे, मोनो अल्कोहल भी कहते हैं, ठीक है। और उसके बाद अगर C2H5 अगर हम लेंगे तो ये होगा आपका OH। आपको इससे फर्क नहीं पड़ेगा कि कार्बन कितने, अगर कार्बन यहाँ पे 10 भी रहते, C10H यहाँ पर अगर 21 भी रहेंगे और OH लगा हुआ रहेगा तो ये भी आपका मोनो ही कहलाएगा। क्यों कहलाएगा? क्योंकि हमें जो है ये कार्बन से मतलब नहीं है कि यहाँ कितने कार्बन है, हमें जो मतलब है वो OH ग्रुप से है कि OH ग्रुप यहाँ पे कितने लगे हुए हैं, उसकी बुनियाद पे ये दर्जेबंदी की गई है। अगर यहाँ पे 10 कार्बन भी रहे और यहाँ पे सिर्फ एक ही OH ग्रुप रहा तो ये आपका होगा मोनो। लेकिन अगर ये हमारा कार्बन है, यहाँ पे एक ही कार्बन है लेकिन उसको दो लगे हुए हैं, तो ये आपका डाई कहलाएगा। तो इस, इससे आपकी ये बात समझ में आ रही है कि अगर यहाँ पे 10 या फिर 10 से ज़्यादा 20 भी अगर यहाँ पे कार्बन रहते हैं तो 20 कार्बन होने की वजह से ये डाई नहीं कहलाएगा। ये 20 कार्बन होने के बावजूद भी अगर उसमें एक ही OH ग्रुप मौजूद रहा तो वो क्या कहेगा आपका, वो क्या कहलाएगा, मोनो हाइड्रोक्सिल अल्कोहल कहलाएगा, ठीक है। अब इसके बाद देखने वाले हैं हम डाई। अब हम देखने वाले हैं डाई हाइड्रोक्सिल अल्कोहल किसे कहते हैं। तो डाई का मतलब होता है दो, तो दो, तो ऐसे अल्कोहल जो दो लगे हुए हो उसे क्या कहेंगे हम, डाई हाइड्रोक्सिल अल्कोहल। यहाँ लिखा हुआ है ऐसे अल्कोहल जिसमें सिर्फ दो OH ग्रुप लगे हुए हो उसे हम क्या कहेंगे, यहाँ मोनो है की जगह आएगा, यहाँ पे डाई हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगे हुए रहेंगे तो वो आपका कहलाएगा डाई हाइड्रोक्सिल अल्कोहल। मिसाल के तौर पे यहाँ ले लेते हैं हम C H two, C H two, ये हो जाएगा OH, ये हो जाएगा OH, इसे कहते हैं हम इथिलीन ग्लाइकॉल, ये जो आपका इथिलीन ग्लाइकॉल है। और इसी को ही हम क्या कहेंगे, डाईहाइड्रोक्सिल अल्कोहल। क्यों? क्योंकि दो लगे हुए, एक ये, एक ये, एक दो। तो हमने क्या बोले थे, हमारे तारीफ में लिखा हुआ है, हमारे डेफिनेशन में लिखा हुआ है कि जहाँ पे दो हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगा हुए हैं उसे क्या बोलेंगे हम, डाईहाइड्रोक्सिल डाईहाइड्रोजन डाईहाइड्रोक्सिल अल्कोहल। अब जैसा कि अगर हमारा यहाँ एक कार्बन है लेकिन इसको अगर दो लगे हुए रहे तो भी इसको डाई बोलेंगे, लेकिन अगर समझ लो हमारे दस कार्बन लगे हुए हैं और इसको भी दो OH ग्रुप लगे हुए हैं तो दो OH ग्रुप लगे होने की वजह से इसको क्या बोलेंगे हम, डाईहाइड्रोक्सिल बोलेंगे। कार्बन कितने भी रहे लेकिन हमें सिर्फ ये देखना है कि हाइड्रोक्सिल ग्रुप, हाइड्रोक्सिल ग्रुप मतलब OH ग्रुप, तो OH ग्रुप वहां पे कितने लगे हुए, अगर दो लगे हुए तो आपका वो हो जाएगा डाईहाइड्रोक्सिल अल्कोहल। इसके बाद हम इसको हम बोलेंगे, अब देखो अब हम देखने वाले हैं ट्राई हाइड्रोक्सिल अल्कोहल किसे कहेंगे। तो ऐसे अल्कोहल जो हम तीन लगे हुए हो, ऐसे हाइड्रो, ऐसे देखो ऐसे अल्कोहल जिसमें सिर्फ तीन OH लगे हुए हो उसे हम कहेंगे ट्राई हाइड्रोक्सिल अल्कोहल। अब एग्जाम्पल इसकी मिसाल लेते हैं हम, C H two O H, C H two O H, C H two O H, ये हो गया आपका ग्लिसरॉल। ठीक है, इसको कहते हैं हम ग्लिसरॉल। तो ये ग्लिसरॉल भी क्या है आपकी, इसकी मिसाल है ट्राई हाइड्रोक्सिल अल्कोहल। और उसके बाद हम देखने वाले हैं अब आखिरी वाला जो बचा हुआ है, ये देखने वाले हैं हम पॉलीहाइड्रोक्सिल अल्कोहल। अब ऐसे अल्कोहल जिसमें सिर्फ तीन से ज़्यादा, अब सिर्फ वाला वर्ड यहाँ से हट जाएगा, अगर तीन से ज़्यादा OH ग्रुप लगे हुए हैं, तीन से ज़्यादा, तीन वाले को ट्राई बोलेंगे, लेकिन तीन से ज़्यादा लगे हुए हैं तो उसको बोलेंगे हम पॉलीहाइड्रोक्सिल अल्कोहल। एग्जाम्पल लेते हैं, मिसाल लेते हैं, C C H two O H, C H two O H, C H two O H, ये तो हो गया आपका ट्राई। लेकिन अगर हम क्या करते हैं, तीन से ज़्यादा लेते हैं, सी एच टू ओ एच, अब यहाँ पर हमने ले लिए कि तीन से ज़्यादा है, तो तीन से ज़्यादा वाले को क्या बोले हम, पॉलीहाइड्रोक्सिल अल्कोहल। तो इसका ये हमने मिसाल ली है और इसका नाम जो है, इसका नाम है सॉर्बिटॉल। ठीक है, तो ऐसे अल्कोहल, ऐसा ग्रुप जिस हमारा ऐसा OH ग्रुप जो तीन से ज़्यादा बार मौजूद हो उसको हम क्या बोलेंगे, ट्राई हाइड्रोक्सिल पॉलीहाइड्रोक्सिल अल्कोहल। ये आपकी दर्जेबंदी है। तो आपको पेपर में कुछ इस तरीके से पूछ सकता है कि अल्कोहल की दर्जेबंदी कीजिए, अल्कोहल की दर्जेबंदी वाज़ेह कीजिए। ये आपको चार मार्क्स के लिए भी आ सकता है और अगर पूछेगा तो एक मार्क्स के लिए भी पूछ सकता है कि आपका मोनोहाइड्रोक्सिल अल्कोहल किसको कहेंगे। फिर आपको कुछ ऑप्शन दे देगा कि ये आपका इनमें से ऐसे आपको चार ऑप्शन दे देगा, वो चार ऑप्शन में से आपको पूछेगा कि इसमें से कौन सा आपका mono mono halogen <coughs> sorry mono hydroxyl alcohol alcohol है, या फिर आपको पूछेगा कि मोनो हाइड्रोक्सिल अल्कोहल, या फिर ये चारों में जो हमने पढ़े ये चारों में से कोई भी एक लेंगे और कोई भी एक पर ये पूछेगा कि आपको क्या करना है, मोनो हाइड्रोक्सिल या फिर डाई हाइड्रोक्सिल या फिर ट्राई या फिर पॉली हाइड्रोक्सिल की तारीफ बयान कीजिए। तो आपको खाली जगह में पूछ सकता है एक मार्क्स के लिए, या फिर आपको आंसर इन वन सेंटेंस एक, एक मार्क्स के लिए क्वेश्चन आता है, आपका सवाल आता है, उसके, उसके अंदर भी पूछ सकते हैं, या पूछेगा तो चार मार्क्स के लिए भी पूछ सकता है। तो आपको इस तरीके से ये देखना है, ठीक है। अब इसके बाद हम देखने वाले हैं फिनॉल की दर्जेबंदी।